भूमिहारों पर बयान देकर बुरी तरीके से फंस गए हैं ashok choudhary। अब ashok choudhary को समझ ही नहीं आ रहा कि करना क्या है, भूमिहारों से माफी मांगे कि किससे माफी मांगे। अब पूरी तरीके से मामला गर्म हो गया है। देखिए, ashok choudhary भले ही शांत हो गए हो, पार्टी के नेता भले ही शांत हो गए हो, लेकिन कहा जाता है कि तूफान से पहले की शांति कभी-कभी देखने को मिल जाती है और वही तूफान से पहले की शांति नजर आ रही है। ashok choudhary ने बयान जब दिया तो उस वक्त तूफान थोड़ा बहुत आया था, फिर माहौल शांत हो गया है और ये जो शांति वाला माहौल है वो बड़े तूफान के तरफ आपको ध्यान केंद्रित कर रहा है कि देखिए कुछ बड़ा होगा। ashok choudhary का ये पहली बार नहीं है, इसके पहले भी अगर आप देखें तो ashok choudhary पर एक गंभीर आरोप लगा था। गंभीर आरोप यह था कि उन्होंने पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के साथ बदतमीजी की थी। उस वक्त राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह थे। हालांकि भूमिहारों से इनकी लड़ाई शुरू से चलते आ रही है, कभी ललन सिंह से उलझ जाना इस बात को लेकर कि आप बाढ़ में बार-बार क्यों जाते हैं, बाढ़ विधानसभा जो है वहां पर आप बार-बार क्यों जाते हैं, उसको लेकर बातें सामने आई थी कि उन्होंने कह दिया था कि हम अपने नेता से पूछ कर गए थे, आपसे थोड़ी पूछ कर जाएंगे, तो इस पर कहा सुनी हुई थी। और अब ashok choudhary ने भूमिहारों को लेकर एक बयान दे दिया। इसके पहले भी अगर आप देखें तो ashok choudhary जब जमुई के, अ, प्रभारी मंत्री थे तो उस समय भी उन्होंने कुछ ऐसा किया था कि उन्हें रातों रात पद से हटा दिया गया था। एक अधिकारी को उन्होंने गंदे तरीके से डांट दिया था और पटना, जमुई से उनकी गाड़ी पटना पहुंचती है और उन्हें पता चलता है कि उन्हें पद से हटा दिया गया, जहानाबाद का प्रभारी मंत्री बना दिया गया। अब जहानाबाद में भी जाकर इन्होंने कांड कर दिया। अब Nitish Kumar सोच रहे हैं करना क्या है। Nitish Kumar ने ashok choudhary से मुलाकात भी की और जब मुलाकात हुई उसके बाद मामला शांत किया जा रहा है। jdu के प्रदेश के मुख्य प्रवक्ता नीरज कुमार को भी शांत रहने के, अ, निर्देश दे दिए गए हैं। ashok choudhary भी अब शांत हैं। पार्टी के कई ऐसे नेता हैं जो ashok choudhary से नाराज हैं। ashok choudhary पर कई सारे आरोप भी लगते हैं। अगर आप देखें पूर्व में तो जितने दल के बड़े नेताओं ने साथ छोड़ा है, जनता दल का साथ छोड़ा है, आरसीपी सिंह हो, उपेंद्र कुशवाहा हो और भी जो लोग हैं, उनका आरोप बस इतना था कि ये किचन कैबिनेट वाले जो लोग हैं वो मुख्यमंत्री को भड़काते हैं। उसमें भी ashok choudhary का नाम था। उपेंद्र कुशवाहा वाले मामले में दे-, आपने देखा किस तरीके से उन्होंने बयान दिया था, जब उपेंद्र कुशवाहा ने कहा कि हम अपना हिस्सा लेकर जाएंगे तो ashok choudhary ने कह दिया कि किराए के मकान में रहने वाले को हिस्सा थोड़ी मिलता है, वो किराएदार थे। तो मामला बहुत गंभीर होता है और ashok choudhary कभी-कभी अपने बयानों को इस तरीके से रख देते हैं कि पार्टी भी कंफ्यूज हो जाती है कि इस बयान को किस तरीके से देखना है। पार्टी के नेता भी सोचने लगते हैं कि ashok choudhary के इस बयान को कैसे पेश किया जाए, इन्होंने तो ऐसे बोल दिया। हालांकि bhumihar वाले बयान पर पार्टी ने खूब कवर अप किया, लेकिन हो नहीं पाया। अभी भी भूमिहारों के अंदर ऐसा लग रहा है कि नहीं नहीं नहीं, हम जो सोच रहे थे कि Nitish Kumar अब हमारे हो गए हैं, ये फिर से हम गलत सोच रहे हैं। हालांकि अब आगे देखिए क्या होता है। बहुत सारे ऐसे bhumihar नेता हैं जो Nitish Kumar के इर्द गिर्द चलते हैं, चाहे भोला सिंह की बात करें, महेंद्र सिंह के भाई की बात करें, या फिर जगदीश शर्मा की भी बात करें, तो वो भी अभी jdu में ही है। अभी अब खबर यह है कि अरुण कुमार भी आ रहे हैं, ललन सिंह भी jdu में है। तो कई ऐसे भूमिहारों के बड़े चेहरे हैं जो jdu में हैं। लेकिन फिर भी भूमिहारों से एक दिक्कत है और ये दिक्कत ashok choudhary को है। अब ashok choudhary को है या फिर jdu के बड़े नेताओं को है, ये भी देखने वाली बात है, क्योंकि कहा जा रहा है कि ashok choudhary एक माध्यम है, क्या है कोई और रहा है, तो कौन कह रहा है ये देखने वाली बात होगी। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने हमारे साथ और देखते रहें The India Top.